Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं SHAMSHAD SHAIKH, आपका दोस्त। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि आप बैंकिंग में अगर credit card industry में जाना चाहते हो तो वहां पे आपको कैसे इन, जो interview है कैसे आप क्लियर कर सकते हो, यानी कि आप सेलेक्ट हो सकते हो, क्या आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको किस तरीके से जवाब देना है, आज इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं फ्रेंड्स। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और चैनल पर अगर हमारे नए हो तो please subscribe my channel SHAMSHAD SHAIKH, ताकि इस तरह का वीडियो आप लोग को मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं, जैसे आप किसी भी बैंक में आप जाते हो, जैसे State Bank of India credit card, S B I cards में आप, अगर आप जाना चाहते हो एज अ टेली कॉलर के लिए, एज अ सेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए या बिजनेस डेवलपमेंट एग्जीक्यूटिव के लिए, जो भी वहाँ पे पोस्ट अवेलेबल है, जैसे कि आप लोग credit card सेल के लिए जाते हो या H D F C, I C I C I, Kotak Mahindra bank या येस बैंक, ओपन मार्केट, या आप किसी मॉल्स के लिए सिलेक्ट होते हो या ब्रांच बैंकिंग के लिए सिलेक्ट होते हो, तो वहाँ पे फ्रेंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि आप कस्टमर को अप्रोच कर पाओगे या नहीं। आपका कॉन्फिडेंस देखा जाता है कि आप कस्टमर से बात कर पाओगे कि नहीं, आप जल्दी से सीख पाओगे कि नहीं। वो लोग आपको क्या करते हैं, आपसे पाँच से दस मिनट आपसे बात करते हैं, आपको तुरंत वो लोग समझ जाते हैं कि आपके अंदर कितनी पोटेंशियल है, आप काम कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। लेकिन मैं आप लोगों को कुछ ऐसा Tips बताऊंगा फ्रेंड्स कि आप इंटरव्यूअर को आप अट्रैक्ट कर सकते हो, अप्रोच कर सकते हो आपके, कि आप ये प्रूफ कर सकते हो कि मैं credit card सेल कर सकता हूँ, मुझे इतनी नॉलेज है, मैं कार्ड के बारे में जानता हूँ। आ, सबसे पहला जो काम करना है आपको फ्रेंड्स, वो आपको कार्ड्स के बारे में नॉलेज आपको होना चाहिए। जैसे कि आप interview के लिए जाते हो तो आप वीडियोस को यूट्यूब पे देखो, कार्ड्स क्या है, इंटरनेट पे पढ़ो, credit card कैसा काम करता है और credit card क्या है, क्या एडवांटेज, क्या डिस्काउंट मिलते हैं कार्ड्स में, क्या फीचर्स होते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज लो। इंटरव्यूअर आपको सबसे पहला क्वेश्चन ये कर सकता है कि आपको अपने बारे में बोलने के लिए बोलेगा। इससे ये मालूम पड़ेगा कि आपके अंदर कितनी कॉन्फिडेंस है, आप अपने बारे में खुद को कैसे एक्सप्लेन करते हो, कैसे आप अपने बारे में बताते हो। इससे ये मालूम पड़ेगा कि आप कितना कॉन्फिडेंस हो, कितने कॉन्फिडेंस। डर डर के बात करोगे, आप बताने में थोड़ा सा हेजिटेशन होगा आपको, तो वो समझ जाएंगे कि आपको कॉन्फिडेंस लेवल आपका कम है और आप काम नहीं कर पाओगे। क्योंकि ये जो है फ्रेंड्स, काम जो है हार्ड कोर सेल होता है। कस्टमर को आपको अप्रोच करना होता है, कस्टमर को फीचर्स बताने होते हैं और आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट कस्टमर को अप्रोच करना होता है। तो कस्टमर को कन्विंस करना, आपके फीचर्स को एक्सप्लेन करना, दूसरे कार्ड से कंपेयर करके, अदर बैंक के credit card से कंपेयर करके, जिस इंडस्ट्री में, जिस कार्ड इंडस्ट्री में हो आप, उसका, उस बैंक का कार्ड का फीचर्स आपको बेटर बताना होता है कि कैसे आपके अदर कार्ड से इसमें ज़्यादा बेनिफिट है। तो फ्रेंड्स वो आपको वहाँ पे बताना होता है। तो सबसे पहले आप friends credit card and debit card में क्या डिफरेंट है ये पूछ सकते हैं इंटरव्यूअर आपसे कि credit card and debit card में क्या बेनिफिट, क्या डिफरेंट है।
Friends, credit card and debit card का डिफरेंस आपको पूछा जाएगा तो debit card and credit card में सिर्फ इतना डिफरेंस है, जैसे आपके पास एटीएम एंड डेबिट कार्ड होता है उसमें कैसा होता है फ्रेंड्स, आपका खुद का पैसा होता है, जो भी आप ट्रांजैक्शन करते हो, जो भी आप एटीएम से विड्रॉल करते हो, पैसा विड्रॉ करते हो या ऑनलाइन ऑफलाइन शॉपिंग करते हो, वो आपके अकाउंट से डेबिट होता है। सेकेंड चीज़ ये फ्रेंड्स, जो credit card होता है वो आपको एक बैंक सर्टन लिमिट दी होती है, एक आपको लिमिट प्रोवाइड की जाती है बैंक की तरफ से, एज अ लोन होता है वो Credit होता है। सो वो आपको पच्चीस हज़ार पचास हज़ार जैसे आपका इनकम होता है उसके बेस पे या आपका सिबिल के बेसिस पे वो सेलेक्ट होता है, आपको कितना लिमिट आपको मिलेगा, तो वो आपको क्रेडिट मैनेजर डिसाइड करके देते हैं। तो वो लिमिट आपको कैसा होता है वो बैंक के तरफ से आपको डिसाइड करके मिलता है, वो आप जो भी यूज़ करते हो so with in forty five days के अंदर, fifty forty five to fifty days के अंदर अंदर उसका एक बिलिंग साइकिल होता है, forty five days to fifty days का, उसके अंदर आपको बैंक को वापस से पेमेंट आपको कार्ड में वापस से पेमेंट करना होता है, वो आपके कार्ड में वापस आ जाता है, फिर से यूज़ करो, फिर से आप पेमेंट करो। सो उसे आपको टाइम पे भरना होता है। बट आपका डेबिट कार्ड का कैसा होता है कि डेबिट कार्ड में जो भी आप पेमेंट करते हो, यूज़ करते हो credit card, चाहे ऑनलाइन ऑफलाइन या एटीएम से विड्रॉ करते हो, उसको आपको वापस से भरने की ज़रूरत नहीं होती है, वो आपका ही पैसा होता है। जब आप कहीं से earning करते हो फिर से आपके अकाउंट में आता है एंड then आप यूज़ करते हो। तो यही डिफरेंट है फ्रेंड्स। बाकी डेबिट कार्ड में और credit card में आपको ये भी पूछा जाएगा कि और क्या डिफरेंट है, तो आपको डिफरेंस ये बताना है कि credit card से आप ईएमआई में कुछ भी परचेस कर सकते हो, जैसे मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं। Credit card से आप सिक्स मंथ से लेकर थर्टी सिक्स मंथ तक का ईएमआई में ऑप्शन होता है, वो आप परचेस कर सकते हैं। लेकिन आजकल फ्रेंड्स ऐसा हो गया कि डेबिट कार्ड पे भी ईएमआई के कुछ डेबिट कार्ड्स हैं जहाँ पे एटीएम कार्ड्स हैं, वहाँ पे भी ईएमआई के अवेलेबल हैं, फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो गए हैं, ईएमआई आप कन्वर्ट करा सकते हो डेबिट कार्ड से भी। और क्या डिफरेंस है, कुछ जगह ऐसे फ्रेंड्स इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करते हैं या कहीं पे और कुछ ट्रांजैक्शन करते हैं, ऑनलाइन साइट्स कुछ ऐसी होती हैं जहाँ पे सिर्फ credit card एक्सेप्ट होता है। Credit card से आप एजुकेशन की फ़ीस दे सकते हो, उसके बाद अभी रेंट भी टाइप हो गया, रेंट भी पेमेंट कर सकते हो, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें या कुछ भी एक्स वाई जेड आप परचेस कर सकते हो, जिससे आप आपको टाइमिंग एक टाइम पीरियड मिल जाएगा। सबसे बड़ा डिफरेंट ये है कि आपको एक सिक्सटी डेज़ फिफ्टी डेज़ का, फिफ्टी सिक्सटी डेज़ का आपको एक टाइमिंग मिलता है पेमेंट करने के लिए। सो डेबिट कार्ड में ये फैसिलिटी नहीं होती। डेबिट कार्ड में क्योंकि आपका खुद का पैसा होता है, जो भी आप बैंक का पैसा यूज़ करते हो उसमें आपको एक टाइम पीरियड मिल जाता है, तो वो पैसे को आप ईएमआई में भी कन्वर्ट करके आप पेमेंट कर सकते हो, या आप उसे सिक्सटी डेज़ जो एक बिलिंग साइकिल डेट होता है तो उस बिलिंग साइकिल डेट पे भी आप पेमेंट कर सकते हो। तो ये एक बड़ा डिफरेंट है। आ, आप इस तरीके से इंटरव्यूअर को आप अप्रोच कर सकते हो, आप बता सकते हो, कन्विंस कर सकते हो कि सर डेबिट कार्ड में कैसा होता है कि डेबिट कार्ड में हमारा खुद का पैसा होता है जो हम यूज़ करते हैं, बट उसे वापस हमें पेमेंट नहीं करना होता। हम एक बार यूटिलाइज अगर वो पैसे को कर लेते हैं तो हमें वापस से भरने की ज़रूरत नहीं होती हमारे एटीएम डेबिट कार्ड में। जब भी हम earning करते हैं तो अकाउंट में Credit होता है, अकाउंट में Credit होने के बाद जब भी हम यूज़ करते हैं उसे वापस से पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती है। और डेबिट कार्ड credit card का है, credit card में एक बैंक सेलेक्टेड बैंक क्या होती है, एक लिमिट प्रोवाइड करती है। वो लिमिट अगर हम यूज़ करते हैं किसी चीज़ में या यूटिलाइज़ करते हैं तो उसे हमें 45 डेज़ टू 50 डेज़ का एक बिलिंग साइकिल डेट होता है जिसमें हमको वापस से बैंक को पेमेंट करना होता है। तो जो भी हम यूज़ करेंगे उसको वापस से हमें रीपेमेंट करना होता है और उसको आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं easily six months, twelve month, sixteen month और थर्टी सिक्स मंथ, ऐसे मल्टीपल ऑप्शन होते हैं, हम इजीली ईएमआई में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ये बता सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि अच्छा रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलता है credit card यूज़ करने से, जो भी रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलता है हम लोग अपकमिंग स्टेटमेंट में उसे रिडीम कर सकते हैं। और काफ़ी सारे बैंकों का credit card में कैसा ऑफर्स वगैरह काफ़ी मिलते हैं, जैसे कि आप सर जानते हो कि फ्लिपकार्ट, अमेजोन, फूड पंडा, ओला, जूम कार, ऐसे जो ऑनलाइन जो पॉपुलर वेबसाइट है जहाँ पे काफ़ी सारे ट्रांजेक्शन होता है ऑनलाइन, आप देखते हो जहाँ पे फ्लिपकार्ट या अमेजोन पे आप देखते हो काफ़ी सारे बैंकों का credit card का ऑफर चलता रहता है जिसमें नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, जहाँ पे फाइव टू टेन परसेंट का कैशबैक होता है। तो ये सारे बेनिफिट सिर्फ credit card में मिलते हैं, डेबिट कार्ड में बहुत कम या कभी-कभी देखने को मिलते हैं, बट credit card में हमें हमेशा देखने को मिल जाता है कि credit card में ऑफ़र रहता है। तो इस तरीके से आप बता सकते हो। सर आप इसे इमरजेंसी का अगर आपको ज़्यादा क्रेडिट लिमिट मिली है तो आप हॉस्पिटल्स के लिए यूज़ कर सकते हो, या ट्रैवलिंग कहीं कर रहे हो आपको ज़्यादा कैश करने कैरी करने की ज़रूरत नहीं है इमरजेंसी में, you can use it. So credit card इसके लिए होता है कि हम लोग इमरजेंसी में या एजुकेशन फ़ीस, हमारे पास अगर पैसे नहीं हैं तो हम लोग किसी से मांग मांगे बिना ही हम अपना खुद का क्रेडिट यूज़ कर सकते हैं और उसे हम बाद में बैंक को पेमेंट कर सकते हैं। हमें किसी के हाथ सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है कि हमको ये पैसा चाहिए, तो हमें बैंक ने दी है, हमारी क्रेडिट है, हमारी सब हमारा सिबिल स्कोर अच्छा है तो हमें credit card मिला हुआ है और हमारी इनकम अच्छी है तो हम वापस से बैंक को रिपेमेंट कर देंगे, तो वो credit card हमारी इमरजेंसी में यूज़ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बता सकते हो कि सर जो credit card है वो हमारे इमरजेंसी के लिए भी यूज़ होता है, जैसे हॉस्पिटल्स के लिए यूज़ हो सकता है, आ, उसके बाद एजुकेशन फ़ीस के लिए हो सकता है। अभी बाहर ट्रैवलिंग करने जा रहे हैं, कहीं बाहर जा रहे हैं काम से, वहाँ के जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं वहाँ पे हम लोग इजीली कर सकते हैं। डॉलर कन्वर्जन वगैरह इजीली credit card से हो जाता है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह बहुत कम होते हैं एज अ credit card के। जब भी हम लोग डॉलर एक्सचेंज करते हैं, अपना इंडियन करेंसी जब भी एक्सचेंज करते हैं तो वहाँ पे जो एक्सचेंज रेट रहेगा वो credit card से बहुत कम लगता है, तो वो हो जाएगा। और credit card में जब भी हम लोग बाहर इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं या डोमेस्टिक ट्रैवल करते हैं उसमें लॉन्ज एक्सेस वगैरह होते हैं credit card में, तो वो एक बेनिफिट हो गया। तो ये सारे बेनिफिट है फ्रेंड्स, इंटरव्यूअर को आप इस तरीके से बता के आप कस्ट उनको अप्रोच कर सकते हो। I can do this job, मतलब ये I am perfect for this job, I can sell this card, I have potential to approach the customer, I convert to into credit card के लिए, लीड्स के लिए I can convert to the customer. मैं उनको अपना ऑफर्स बाकी बैंकों के credit card का कंपेयर करके बता सकता हूँ। जो भी कार्ड्स रहेंगे पहले I will compare with all the credit card what our credit card is giving the benefit. सबसे पहला फ्रेंड्स, दूसरी चीज़ ये काम करना है इंटरव्यूअर को अगर आपको और अप्रोच करना है अच्छे से तो आपको उनको ये बताना है कि सर हम लोग, मैं सारे बैंक का credit card का फीचर्स एक बार पढ़ूँगा, जो जो भी मेरा कार्ड ज़्यादा सेल होता है, जो भी credit card में हूँ अभी मैं, जो भी कार्ड ज़्यादा सेल होगा उसे मैं अदर बैंक से कंपेयर करूँगा कि हमारा बैंक क्या सबसे ज़्यादा बेनिफिट दे रहा है। तो उस चीज़ को मैं हाईलाइट करूँगा, उसको मैं कस्टमर को बताऊँगा और कन्वर्ट करूँगा, मेरे कार्ड्स के लिए अप्रोच करूँगा। तो इस तरीके से आप कस्टमर को अप्रोच करोगे, इस तरीके से आपको बताना। सो फ्रेंड्स, आपको डरना नहीं है बिल्कुल भी, और आपको डरना बिल्कुल नहीं है, और आपको कॉन्फिडेंस में रह के इंटरव्यूअर को अप्रोच करना है। तो फ्रेंड, जब इस तरीके से आप बात करोगे 110% you will be selected, आप सेलेक्ट हो जाओगे एंड डेफिनेटली आपको जॉब मिल जाएगा। बट आपको जाने से पहले आपको ये सारी चीज़ें होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए। जब भी कार्ड जाओ इंटरव्यू के लिए तो credit card डेबिट कार्ड में क्या डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस जानना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, वो जानो। दूसरी चीज़ ये credit card क्यों लेना चाहिए वो आप बता सकते हो। जैसा क्यों लेना चाहिए तो मैंने बताया कि आपको एजुकेशन फ़ीस या इमरजेंसी के लिए यूज़ होता है, कोई अगर हॉस्पिटलाइज होता है इन केस तो वहाँ पे यूज़ होता है, ट्रैवलिंग के लिए यूज़ होता है, लॉन्च एक्सेस के लिए यूज़ होता है, ईएमआई की फैसिलिटीज़ मिलते हैं, कैशबैक वगैरह ज़्यादा मिलते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट अच्छे मिलते हैं, होटल रेस्टोरेंट मूवी टिकट फ्री भी रहता है। काफ़ी सारी बैंक्स ऐसी है जहाँ पे मूवी टिकट वगैरह भी फ्री देती हैं सर, तो ऑफर्स आता रहता है। तो वो सारी बेनिफिट्स हैं जो डेबिट कार्ड में नहीं मिलते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमें एक टाइम पीरियड मिल जाता है। अगर हम लोग आज यूज़ करते हैं तो उससे हमें एक टाइम पीरियड के बाद सिक्सटी डेज़ या फिफ्टी टू डेज़ के बाद हमें एक टाइम मिलता है जहाँ पे हम पेमेंट कर सकते हैं। तो वो सबसे बड़ी बात है। जो डेबिट कार्ड में हमारा खुद का पैसा होता है यूज़ कर लेते हैं, बट उसको हम लोग वापस से भरने का नहीं होता, वो हमारा पैसा होता है। लेकिन बैंक हम पैसा लेते हैं तो उसमें कैसा एक टाइम पीरियड मिल जाता है हमें सिक्सटी डेज़ के लिए, हमारे इमरजेंसी में यूज़ आ जाएगा। सबसे बड़ा पॉइंट ये हो गया। दूसरा ईएमआई का फैसिलिटीज़ होती है, सिक्स मंथ लेके थर्टी सिक्स मंथ के लिए हम यूज़ कर सकते हैं ईएमआई की फैसिलिटीज़, जिसमें तीसरा ऑप्शन ये है कि फाइव टू फिफ्टीन परसेंट तक का कैशबैक आता है बैंक का, जो मर्चेंट टाइप होता है, जो बैंक ऑफर देती है, मोबाइल फ़ोन इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें परचेस करते वक्त ईजिली हम लोग उसे ईएमआई में कन्वर्ट करा सकते हैं अपने ट्रांजेक्शन को। ऐसे काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स जो आप इंटरव्यूअर को बता के आप उनको अप्रोच कर सकते हो कि you you are the perfect, you are the guy who can sell this card, and उनको ये कॉन्फिडेंस दिलाना है। And definitely you will be selected, you will be selected definitely. डरना घबराना बिल्कुल नहीं है। जो भी इंटरव्यू के लिए जा रहे हो आप कार्ड, जो भी बैंक के लिए आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, एटलीस्ट आपको कार्ड की थोड़ा बहुत नॉलेज वहाँ पे होना चाहिए। आप credit card काम कैसे करता है ये आपको नॉलेज होना चाहिए, कार्ड में क्या बेनिफिट मिलता है वो पॉइंट्स यूज़ याद कर लो, और जैसे मैंने सारे पॉइंट्स बताए वो याद कर लो, एंड डेफिनेटली आप सेलेक्ट हो जाओगे हंड्रेड एंड टेन परसेंट। चाहे आप टेली कॉलर्स के लिए जा रहे हो या आप टेली कॉलर्स के लिए जा रहे हो या आप सेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए जा रहे हो या आप ब्रांच बैंकिंग के लिए जा रहे हो, तो डेफिनेटली आप सेलेक्ट हो जाओगे। बट जैसे मैंने बताया उस तरीके से आपको अप्रोच करना है इंटरव्यूअर को, और definitely you will be selected. I hope कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। तो thank you so much for watching my video. हम मिलेंगे ऐसी एक नेक्स्ट वीडियो में हेल्पफुल वीडियो के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, take care, see you later.